सो हे गाईज वल्कम बेक टो एटेक टॉट दोस्तों अगर आप लोग रेलमी सेटू डिवाइसिज यूज़ करते हो और अभी तक आपको रेलमी यूई का अपडेट नहीं मिला रेलमी सेटू डिवाइसिज में तो आपके रेलमी ने सेटेबल अपडेट रेलमी यूई का रोल आउट करना सटार्ट कर दिया है और वर्जन देखने को मलता है C.47 यानि की वीडियो इंटरस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को पूरा स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है नीचे आपको लाकलर का बटर मिलेगा सबस्क्राइब कर लेना और साथ में जो बैल का इकन हैगा उसको दबा करके और पे कर लेना दोस्तों अगर आपने मेरा टेलिग्राम ग्रूप जोएन किया होगा तो आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारी मेजिस मेरे सबस्क्राइबर मेरे फ्रेंड्स मेरे दोस्तों ना शेयर कर दी कि उनको जो नया सॉफ्ट्रेर अपडेट है RMX1945 जो कि Realme C2 का मॉडल नमबर है C.4547 का मिलना स्टार्ट हो गया है और इसका वर्जन देखने को मलता है C.47 साइज देखने को मलता है 150 MB और इसमें आपको क्या देखने को मलता है वो भी यहाँ पर कन्फर्म कर दूँ और जो यूजर अभी भी ColorOS 6 के उपर है उनको सीधा ही C.47 का अपडेट मिला उनको साइज देखने को मिलेगा 2.1 GB तो यह मत सोचना कि भाई हमें 150 MB मिला और उनको 1.1 GB देखने को मिला तो अगर आप लोगों ने पहले Realme UI कर लिया है तो आपको थोड़ा कम साइज मिलेगा और अभी आप ColorOS 6 के उपर हैं सीधा आपको Realme UI मिल रहा है आपको पूरा Realme UI के जो features हैं बहुत सब कुछ देखने को मिलता है इसके regarding के पूरा full review आने वाला है तो वेट कीजे C.47 के update का पूरा review आने वाला है इसमें आपको क्या-क्या features देखने को मिलते हैं और क्या-क्या यहां पर optimization हुई है पूरा Realme UI के features देखने को मिलते हैं और भी कुछ यहां देखने को नहीं मिलता यूंकि यह था features पहले Realme C2 के जो और users थे जिनको Realme UI का update मिल गया मिल गये होंगे यह features अच्छे उनको लगेंगे जिनोंने अभी ColorOS 6 से सीधा Realme UI के ओपर आ रहे हैं वैसे इसका full review आने वाला है तो आप लोग wait कीजे पूरे full review में आपको पूरा clarify कर दूँगा अगर आपका update नहीं मिला तो आप लोग जाकर के मेरे टैस्ट गाम को जोईन कर सकते हैं मैं बहाँ पर आपका link शियर कर दूँगा तो मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care